आज की कहानी की शुरुआत होगी, जहाँ देखेंगे रानी माता रानी से प्रार्थना करती है और कहती है कि डॉक्टर साहब की रक्षा कीजिएगा माता रानी। और तभी यहाँ पे रानी बोलती है, डॉक्टर साहब आप कहाँ चले गए मुझे छोड़ के? आपने तो कहा था आप मेरी मुसीबत में मेरा साथ देंगे, अब मैं यहाँ परेशान हूँ और आप पता नहीं कहाँ चले गए और बहुत रोती है। यहाँ देखेंगे वीर भी रानी को याद करता है और रानी से मन ही मन कहता, रानी मुझे पता है मुसीबत से आप अकेले ही बाहर निकल जाएंगे, आपको किसी की भी कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ देखेंगे रानी तैयार होकर जाती है नौकर वाले एरिया में, वहाँ पे देखती है सब लोग रो रहे होते हैं। तभी कहती कब तक आप लोग इस तरह से रोना धोना चलाते रहेंगे, बंद करिए अब ये रोना धोना और लीजिए आपके लिए मैं एक सरप्राइज़ लेकर आई हूँ। तभी वहाँ पे देखेंगे रानी एक लाल कपड़ा हटाती है और दिखाती है या नौकर के कपड़े लेकर आई है। कभी कहती है आप सबके लिए ये बहुत ही अच्छा सरप्राइज़ है, जल्दी से रेडी हो जाइए आप लोग ये कपड़े पहनकर। तभी ये लोग यहाँ पे रानी की ये बात सुनकर चौंक जाते हैं, उधर से विजया भी आ जाएगी। तभी रानी कहती है जल्दी से जल्दी आप लोग तैयार हो जाइए और ये सब ड्रामा बंद कीजिए। तभी यहाँ विजया कहती है कि आपको अपने बेटे की अस्थियाँ चाहिए कि नहीं। तभी हमें बहुत रोने लगती है रानी साहब और कहती है तुमने मेरे बेटे को मार दिया, क्यों मारा मेरे बेटे को, बहुत रोने लगती है। सब लोग यहाँ बहुत रोने लगते हैं। तभी वह विक्रम कहता है कि भाभी साहब मुझे बस विश्वास नहीं और आप इतना बदल जाएंगी। तभी कहती है वक्त के साथ बदल लें यही अच्छा होता है, और मुझे जो हासिल करना था उसको पाने के लिए मुझे बदलना तो पड़ेगा ही। तभी यहाँ पे देखेंगे ये लोग को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है, रानी को भला बुरा बहुत ज़्यादा सुनाने लगती है। तभी विजया कहती है अगर आपको अपनी बेटी की अस्थियाँ चाहिए ना तो जल्दी से हम जो कहते हैं ना वो कर लीजिए, नहीं तो अस्थियाँ भी नहीं मिलेगी। तभी विजया अपने आदमी को बुलाती है और कहती है इन सब का फ़ोन छीन लो ताकि ये लोग पुलिस से कोई भी कांटेक्ट ना कर पाए। यहाँ वीर बैठा होता तभी सूरज आता है और वीर के मुंह में पानी फेंक देता है और कहता खाना खा ले, तुझे मैं जिंदा रख रहा हूँ क्योंकि मुझे तुझसे पेपर चाहिए, मुझे जल्दी से पेपर दे, बता पेपर कहाँ रखा है। और मुंह में उसके खाना भी ठूस देता है। वीर खाना को थूक देता है और कहता है मैं तुम्हें कभी नहीं बताऊंगा पेपर कहाँ है, तुम्हें जो करना कर लो। तभी कहता देख लो अगर मैं गुस्से में आ गया ना तो देख लेना क्या करूँगा। या नंदिनी सब्जियां कट कर रही होती किचन में, तभी वहाँ पे जयसिंह और चंपा दोनों झगड़ा कर रहे होते हैं। चंपा कहती सबके सामने आप मुझे कोई इज्जत नहीं देते हैं, सबके सामने मैं क्या नौकरानी हूँ और आप कुछ भी नहीं बोलते हैं। यहाँ पे वो कहता तो और क्या बोलूँ चंपा, तुम समझने की कोशिश करो, मेरे मम्मी पापा के सामने मैं कुछ नहीं बोल सकता और मेरे मम्मी पापा के सामने नंदिनी इस घर की बहू है तो रहने दो ना, जब वो चले जाएंगे सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। यहाँ पे मौसा जी देखते हैं कि सूरज की गाड़ी यहाँ पे पार्क की हुई है, तभी जाते हैं गाड़ी के पास देखने के लिए, तो देखते गाड़ी के अंदर कोई नहीं है और यहाँ पे एक मच्छर के भी आने का निशान नहीं। तभी सोचते हैं कि रानी बिटिया को हम लोग क्या जवाब देंगे। यहाँ देखेंगे सब लोग एक एक करके वहाँ पे आ जाते हैं नौकर वाला कपड़ा पहन के। यहाँ पे रानी खड़ी रहती है विजया के साथ, तभी यहाँ विजया बहुत मज़े ले रही होती है और कहती है बहुत अच्छा लगा मास्टरनी, तुमने जो किया ना मास्टरनी बहुत अच्छा लगा, ये तुम ही कर सकती हो, जो अब एक और काम कर दे। तभी रानी नीचे उतरेगी और सबके पास जाएगी और उन लोगों को उन लोगों का काम समझा देती है। यहाँ रानी साहब को वो साफ सफाई की काम दे देती है, राजमाता को कहती है आप किचन की काम संभालिएगा और विक्रम से कहती है कि महल की जितनी भी गाड़ियाँ हैं उनकी साफ सफाई की काम आपकी है और बहुत ही जल्द आप माली का भी काम ज्वाइन कर लीजिएगा, ये कह लेती है। तभी विक्रम कहता है कि मैं ये काम करूँगा लेकिन मेरे फैमिली वाले ये सारे काम नहीं करेंगे, उनका काम भी मैं करूँगा। तब ये कहते हुए विक्रम वहाँ से चला जाता है। यहाँ पे रानी को बहुत बुरा लगता है इन लोगों को ऐसा काम देते हुए, लेकिन कहती है डॉक्टर साहब को बचाने के लिए मुझे ये सब कुछ करना पड़ रहा है।